आज हम बनाएंगे मुल्तानी मिट्टी साबुन जो कि हमारी स्केन को ब्राइट बनाने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्प कोता है तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम एक बाउल ले लेंगे और उसमें एक कटूरी मुल्तानी मिट्टी डाल देंगे अधा कटूरी बेसन डाल देंगे बेसन भी हमारी स्केन को ब्राइट करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है और फिर हम इसमें यह थोड़ी सी आधी चमच हल्दी डालेंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे अब हम इसना एक पेस्ट बनाने के लिए इसमें नारियल तेल डालेंगे यह हमने एक कटूरी नारियल तेल लिया है इसको थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे अभी मैंने आधा डाला है और इसको मिक्स करना है नारियल तेल हमारी बोड़ी पर से टैन हटाने में काफी हेल्प करता है और स्किन को ग्लोईंग एक दम उस पे ग्लो ले आता है स्किन पर नारियल तेल कम है इसमें हम और डालेंगे इस पेस्ट में भी काफी लम्स है वो हमें हटाने है मिकाड़ा हो चुका है अब हम इसके सोप बनाना रेडी करेंगे आप एक प्लेट पर प्लास्टिक शीट बिछा लीजिए और थोड़ा थोड़ा यह लेके अपनी शेप के अकॉर्डिंग आपको जैसी शेप या जो साइज का चाहिए मैं आपको कुछ साइज और शेप बना के दिखा देती हूं आप बना सकते हैं कि अकॉरमा के अचिए लड़ास कि अवार मैं आपको इसका डेमो दूंगी ये दिखिये ये इक सुख चुका है मैं इसको अपने हाथ पे रब करूंगी ये स्किन को एकदम स्मूध और ब्राइट कर देगा आप इसको नहाते समय उसकरें इससे आप फेस्ट हो सकते हैं पूरी बॉड़ी पे लगा सकते हैं ये बहुत साधा फायदा करेगा इसको लगाने के बाद आपकी स्किन एकदम सॉफ्ट हो जाएगी मुझे अब भी से सॉफ्टनेस फील हो रही है मेरे हाथों पे बहुत सॉफ्ट हो गए हैं आप इसको फेस्ट पर लगाएंगे तो आपका फेस्ट भी बहुत सॉफ्ट हो जाएगा और एक्दम ब्राइट हो जाएगा आप देख सकते हैं कंपेर करके दोनों हाता को ये वाला बहुत साधा सॉफ्ट है ये उसके कंपेर में उतना नहीं है तो काफी अच्छा है ये और आप भी बनाएए और अपना एक्सपिरियंस मेरे साथ शेयर करें अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब तो जरूर करें है ये ये अव नहीं मैं इसेओ कर दो कर दो दो लगे और आपको ये नहीं वोग्य है झाल झाल